Hello everyone, welcome back to UnSarkari. Last lesson में हमने चर्चा की थी कि किस प्रकार आदिकाल में सिद्ध साहित्य, नाथ साहित्य तथा जैन साहित्य की रचनाएँ हुई और उनकी भाषा क्या क्या थी तथा किस प्रकार से उनमें साहित्य लिखा गया। आज हम चर्चा करेंगे कि आदिकाल में और किस किस प्रकार के साहित्य की रचना हो रही थी। हमने देखा कि इसमें रास, रासो तथा रासक काव्य की रचना हो रही थी। उनका स्वरूप क्या था, उनके विशेष ग्रंथ क्या थे तथा उनकी विशेषताएँ क्या थी। इन सभी विषयों पर आज हम चर्चा करेंगे। जब हम रासो काव्य के अर्थ की बात करते हैं तो अलग-अलग विद्वानों द्वारा अलग-अलग मत दिए गए हैं। जब हम देखते हैं कि गारसोदा तासी के अनुसार रासो का अर्थ होता है राजश्री यज्ञ और आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी के अनुसार रासो का अर्थ है रासायनिक। रासो शब्द बार बार आया है, यानी कि उन्होंने उसको टॉनिक के अर्थांतर में बताया है। ऐसी रचनाएँ जिनमें वीरता से भरी हुई हो या वीर रस की प्रधानता हो। जब हम राम स्वरूप चतुर्वेदी जी की बात करते हैं तो हम देखते हैं कि उन्होंने रासो के अर्थ को रस या चंद्रावली रस में बताया है। उन्होंने कहा है कि पृथ्वीराज रासो की रचना करने वाले चंद्रवरदाई ने लिखा है कि ऐसी रचना जहाँ नौ के नौ रसों रस शामिल हो जाए और उनका विमेध्य हो जाए हो जाए और उनमें छंद भी छंदों का भी विमेध्य हो जाए, वही रासो काव्य है। जब आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जी की बात करते हैं तो उनका मत यह है कि रासो शब्द का अर्थ है रासायनिक, यानी इस काल के समय में, इस समय में या इस काव्य का खंड में जो भी साहित्य लिखे गए वो कल्पनाओं और विलासों पर आधारित थे। वह जरूर इतिहास के किसी मुख्य घटना से संबंधित हो सकते हैं, पर उनमें तथ्य और निरूपण या उनकी सत्यता से अधिक उनमें कल्पना और विलास की भावना को अधिक मान्यता दी गई थी। यही कारण था उनका नाम रासक रखा गया। जब रासक शब्द की बात करते हैं तो हमें पता चलता है कि रासक शब्द प्राकृत भाषा के भाष अपभ्रंश से बना हुआ है, जहाँ रासक का जो है अल्प प्राण व्यंजन है। रासक जैन काव्य लिखे गए, उन्होंने उनका प्रयोग किया था जिसमें ओकारांता आती थी। ओकारांत जिनमें आ ओ शब्द की अंत में ध्वनियाँ आती है, उसे ओकारांत शब्द कहते हैं। करांत का अर्थ होता है अंत, और अंत में आने वाली ध्वनियाँ या शब्दों का प्रयोग होता है, उन्हें ओकारांत कहते हैं। जैसे रासो, ओ तो अंत में ओ आती है, इसलिए ये ओकारांत प्रधान ध्वनियाँ कही गई। जब हम रासो की बात करते हैं तो हम देखते हैं मध्यकाल तक आते आते हमें रासो काव्य लुप्त होते हुए दिखाई देते हैं। रासो काव्य प्राय वीरता, श्रृंगार और उपदेश्य प्रधान होते थे। वीरता, जब हम देखते हैं कि किस प्रकार पृथ्वीराज रासो में हमें वीरता प्रधान दिखाई देती है, पर जिस प्रकार आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी का कहना है कि जहाँ वीर रासो काव्य में वीर रस होगा, उसके साथ साथ वहाँ गुप्त रूप से या किसी न किसी रूप में श्रृंगार रस की भावना देखने के लिए मिलेगी। तो हम इसलिए कह सकते हैं कि रासो काव्यों में, जिन काव्यों में वीरता या वीर रस की प्रधानता है, वहाँ हमें गौण रूप से श्रृंगार रस देखने के लिए मिलता है। उसके अलावा हम देखते हैं उपदेशात्मक प्रधानता कि किस प्रकार जैन कवियों ने अपने ग्रंथों में धर्म के उद्देश्य के प्रचार के लिए अलग अलग ग्रंथों का निर्माण करवाया। तो इस प्रकार जिन काव्यों की रचना हुई, उन्हें उद्देश्य प्रधान रासो काव्य कहा जाने लगा। जब रासो काव्य में रासक के देखते हैं तो हमें पता चलता है कि यह नृत्य प्रधान होते थे, इनमें दृश्य प्रधान रचनाएँ होती थी, गीत या भाव प्रधानता मिलती थी और रस परिपक्व हो जाता था। हमने देखा कि किस प्रकार बीसल देव रासो गए जाने वाले भाव में एक काव्य है। रासो काव्य की भाषा, जब हम इनकी भाषा की बात करते हैं तो हम अगर समय के अनुसार चले तो हमें पता चलता है कि आरंभ में जब रासो काव्य की रचना होनी आरंभ हुई थी उस समय अपभ्रंश प्राकृत अपभ्रंश में इनकी रचना की जाती थी, जिसमें जैन कवियों ने उपदेशात्मक रसायन रासो, चंद्रबाला रासो नामक ग्रंथों की रचना की, जिसका उद्देश्य पूर्ण रूप से धर्म का प्रचार करना तथा लोगों के बीच में जागरूकता उत्पन्न करना था। उसकी भाषा आम आम जनमानस की भाषा रखी गई ताकि उन्हें अधिक से अधिक लोगों के बीच में फैलाया जा सके या अधिक से अधिक लोगों को उनके बारे में जागरूक किया जा सके। आरंभिक अपभ्रंश अब्दुल रहमान के संदेश रासक में हमें देखने के लिए मिलते हैं। जब हम अब्दुल रहमान की बात करते हैं, हम देखते हैं कि हिंदी के पहले मुस्लिम लेखक थे जिनका, जिन्होंने संदेश रासक नामक काव्य की रचना की थी। अपभ्रंश अपभ्रंश भाषा में हमें पृथ्वीराज रासो की रचना देखने के लिए मिलती है। इसके पश्चात परवर्ती हिंदी अपभ्रंश और पुरानी हिंदी के नजदीकी रचनाएँ जैसे परमार रासो जैसे ग्रंथ हमें देखने के लिए मिलते हैं, जिसमें आह्लाद खंड में कुत्ता, सियार, मनुष्य शब्दों के प्रयोग होते हुए देख मिलते हैं, जिससे हमें यह पता चलता है कि यह अपभ्रंश से पुरानी हिंदी की तरफ़ जाने वाली भाषा के बीच की या दो भाषाओं के बीच के समय में प्रयुक्त होने वाली भाषा थी, जिसमें हमें हिंदी के शब्द भी देखने के लिए मिलते, पुरानी हिंदी के शब्द भी देखने के लिए मिलते हैं तथा अपभ्रंश की रचना या उसके उदाहरण भी देखने के लिए मिलते हैं। जब हम भाषा की प्रवृत्ति की बात करते हैं तो रासो काव्य में पिंगल और डिंगल दो प्रकार की भाषाएँ हमें देखने के लिए मिलती है। पिंगल, जब हम पिंगल की बात करते हैं तो हमें पता चलता है कि पिंगल व्याकरण समस्त भाषा है जिसमें माधुर्य गुण मिलता है, जैसे कि ब्रज भाषा। पर पिंगल पूर्वी राजस्थान के साहित्य के रूप में प्रयोग की जाती थी। इसे अधिकांश भाट जाति के लोग या कवियों द्वारा लिखा जाता था। जैसा कि हम जानते हैं कि रासो काव्य में गीत की अधिकता और दृश्य की और नृत्य की अधिकता देखने के लिए मिलती है। इसका एक कारण यह भी हो सकता था कि कवियों द्वारा और भाट जाति के कवियों द्वारा इसकी प्रयोग किया जाता हो। और जब हम डिंगल की बात करते हैं तो हम पता चलता है कि डिंगल राजस्थान के पश्चिमी भाग में बोली जाती थी, जिसका अधिकांश प्रयोग चारण्य कवि द्वारा किया जाता था। चारण्य कवि वह कवि होते थे जो पूर्ण रूप से राजाओं पर आश्रित होते थे तथा उनके नक्शिखर वर्णन में या उनकी, उनके बारे में चर्चा करने के लिए वह अतिशयोक्ति का प्रयोग करते थे तो और उनकी प्रशंसा करते थे, जिसके कारण जिन उन्हें चारण्य कवि कहा गया था। जब हम डिंगल की बात करते हैं तो ये व्याकरणिक समस्त भाषा नहीं है, इसमें ओज गुण पाया जाता है, जहाँ ठ ठ ड ढ ण जैसे शब्द वर्ण हमें देखने के लिए मिलते हैं, जो खड़ी बोली के समीप के हमें दिखाई देते हैं, जिसमें ओ जोश और उत्साह के भाव मिलते हैं। यही कारण हो सकता है कि वीर गाथाओं के लिए डिंगल भाषा का प्रयोग किया जाता हो, क्योंकि वो जोश और उत्साह से भरी रहती थी, उसमें प्रकृति का वर्णन हमें देखने के लिए मिलता था तथा युद्ध में प्रयोग होने वाली अलग-अलग सामग्रियों का वर्णन भी हमें काफी बार देखने के लिए मिलता था। जब हम शिल्प की बात करते हैं तो काव्य इनका शिल्प सजग है, अलंकारों का प्रयोग किया गया है, भाषा डिंगल और पिंगल है, रस श्रृंगार रस और वीर रस की प्रधानता हमें रासो काव्यों में देखने के लिए मिलती है। काव्य रूप सामाजिक कल्याण साहित्य की दृष्टि से कमजोर है, क्योंकि जब हम साहित्य की बात करते हैं तो साहित्य का अर्थ होता है समाज का हित या सभी के हित की भावना का उद्देश्य, पर इस प्रकार की कल्पना हमें इन काव्यों में कम देखने के लिए मिलती है, क्योंकि इसमें अधिकतर राजाओं के बारे में उनकी विषय उनकी अलग-अलग प्रकार, प्रकार से प्रशंसा होती हुई दिखाई देती है या फिर श्रृंगार रस की भावना अधिक देखने के लिए मिलती है, जिससे सामाजिक कल्याण की भावना जिसमें छिप जाती है। यही कारण हो सकता है कि काव्य रूप की दृष्टि से यह कमजोर है। छंद, जब हम छंद की बात करते हैं तो इसमें मात्रिक छंद और वर्णित छंद का प्रयोग होता है। छंद अपने नियमों के अनुसार बनाए जाते हैं। मात्रिक छंद जिनमें नियमित मात्राओं का प्रयोग किया जाता है उन्हें मात्रिक छंद कहते हैं तथा मात्राओं के कारण उनमें एक ध्वनि उत्पन्न होती है। वर्णित छंद वह होते हैं जो वर्णों की एक क्रम अनुसार या संख्यात्मक रूप से वर्णित रूप से लिखे जाते हैं, उन्हें हम वर्णित छंद कहते हैं। इनमें बिंब और प्रतीक भी हमें देखने के लिए मिलते हैं। बिंब, जब हम किसी कहानी को या कथा को पढ़ते हैं तो उसके साथ साथ बनने वाले चित्रों को हम बिंब कह सकते हैं कि हमने किसी कहानी को पढ़ना आरंभ किया और उसके उसके चलते, सार के चलते चलते हमारे मस्तिष्क में कोई चित्र बनना आरंभ हो जाए कि हम कहीं जा रहे हैं, सड़क से हम किसी रास्ते को क्रॉस कर रहे हैं, तो हमने हमारे दिमाग में इस चीज को पढ़ने के बाद बिंब बनता है कि एक सड़क है और उस रास्ते को क्रॉस किया जा रहा है, उसी को हम बिंब कहते हैं। किसी साहित्य का इतना मजबूत होना कि उसमें पाठक इतना लुप्त हो जाए कि उसे पढ़ने के बाद बिंब या उस साहित्य के चित्र उसके मस्तिष्क में बनने प्रारंभ हो जाए, वही बिंब है। प्रतीक, जब हम आ, किसी और विषय या किसी और शब्द का प्रयोग कर कर किसी वर, और शब्द को वर्णित करें कि अगर किसी को क्रोध आ रहा है उसे हम ये ना कहकर कि उसे क्रोध आ रहा है, हम कहें कि गैस पे रखा दूध उबल गया। इसका संभव सा अर्थ है कि यह सीधा नहीं है, पर इनडायरेक्ट वे में कही गई बातों को प्रतीक कहा जा सकता है कि किसी और को माध्यम बनाकर अपनी बात को स्पष्ट रूप से प्रकट करना। रासो काव्य की विशेषता, जब हम रासो काव्य की विशेषता की बात करते हैं हम देखते हैं कि रासो काव्य में वीरता, श्रृंगार रस की प्रधानता में देखने के लिए मिलते हैं। जब हम मूल संबंध देखते हैं कि रासो काव्य का मूल संबंध किससे था, तो हम पता चलता है कि राजाओं के चरित्र से और उनकी प्रशंसाओं से उनका मूल काव्य मूल संबंध था, जिसमें चारण्य कवियों की बहुत अधिक महत्वपूर्ण भूमिका थी, जो अतिशयोक्ति अलंकारों का प्रयोग कर कर उनकी प्रशंसाएँ करते थे। अतिशयोक्ति अर्थात जैसे मैया मैं तो चंद्र खिलौना ले यहाँ खिलौने की तुलना चंद्रमा से की गई है। इसी प्रकार राजा की प्रशंसा करने के लिए वह इस प्रकार की अतिशयोक्तियां करते थे कि वह उनकी तुलना किसी ऐसी वस्तु से करते थे जिसके लिए उनकी प्रशंसा की जा सके। जब हम देखते हैं कि हमें इसमें कितने रूप देखने के लिए मिलते हैं तो हमें प्रबंध काव्य और वीर गीतों की देखने के लिए मिलते हैं, जिसमें पृथ्वीराज रासो वीर गीत के रूप में हमें बीसल देव रासो देखा जा सकता है। जब हम शुक्ल जी की बात करते हैं तो शुक्ल जी के अनुसार महान कवि चंद्रबरदाई है, जो कि प्रथम महान कवि हुए। शुक्ल जी के अनुसार पृथ्वीराज रासो पहला प्रबंध काव्य है हिंदी भाषा का। द्विवेदी जी के अनुसार पृथ्वीराज रासो का चित्र, चरित्र काव्य, कथा काव्य आख्यायिक आदि के रूप में लक्षित किया गया है। हम देखते हैं कि रासो काव्य में हमें युद्धों का वर्णन मिलता है, रूप के सौंदर्य का वर्णन मिलता है, प्रेम के भी सरस चरित्र देखने के लिए मिलते हैं कि किस प्रकार जब हम रासो काव्य को पढ़ते हैं तो उसमें युद्ध और स्त्री मध्य में होते हैं। कोई युद्ध हो रहा है तो या तो वो किसी स्त्री के लिए हो रहा है। युद्ध विजय के बाद हमें दूसरा पहलू यह देखने के लिए मिलता है कि किस तरह से रमणीय या श्रृंगार भाव युद्ध जीतने के बाद या स्त्री से विवाह करने के बाद राजाओं का दिखाया जाता है। तो इस तरह से हम कह सकते हैं कि सुकुल जी द्वारा कही गई बात सही है कि वीर रस होने के बाद, वीरता प्रधान होने के बावजूद भी गौण रूप से श्रृंगार भाव कहीं ना कहीं इसमें प्रस्तुत होता है। जब हम वर्णन की बात करते हैं तो हमें नगरों का, वनों का, सरोवरों का, किलों का वर्णन देखने के लिए मिलता है, जो एक तन्मयता से भरा होता था। संयोग और वियोग भी देखने के लिए, संयोग और वियोग के भाव देखने के लिए मिलते हैं। संदेश रासक काव्य इसका एक उदाहरण हो सकता है। किस प्रकार जब एक पत्नी अपने पति के कहीं दूर जाने पर किसी यात्री को उनके पत्र लिखने के लिए कहती है और कहती है कि ये उन्हें दे देना, तो वह उनका वर्णन उस पत्र में लिखना आरंभ करती है। वह पत्र इतना लंबा होता चढ़ा जाता है कि अनेक षट ऋतुएँ बीतती जाती हैं, पर वह संदेश खत्म नहीं होता। और अंत में हम देखते हैं कि किस प्रकार वियोग को यहाँ पर दर्शाया गया है, वही श्रृंगार रस की सौंदर्य को प्रस्तुत करता है। बीसल देव रासो, जब हम बीसल देव रासो की बात करते हैं तो हमें देखने के लिए मिलता है कि जिसके रचनाकार नरपति नाहला है। उन्होंने यहाँ पर मालवा के भोज परमार की पुत्री राजमती का विवाह सांभर नरेश से होता हुआ दिखाया है कि किस प्रकार उन्होंने विवाह के बाद उड़ीसा सांभर नरेश चले जाते हैं तथा राजमती उस विरह योग को किस तरह से प्रस्तुत करती है। वो संयोग वहाँ संयोग और वियोग का भाव हमें बीसल देवरासो में देखने के लिए मिलता है, जो एक गए काव्य है, जो कि गाकर बताया जाता है, जिसमें सामान्य जीवन के प्रति गहरी अरुचि का भी सजीव चित्रण किया गया है। यह एक बारहमासा है कि बारहमासा जो कि अलग अलग ऋतुओं के आधार पर या बारह महीनों के आधार पर जिसका वर्णन देखने के लिए मिलता है। इसकी भाषा डिंगल पिंगल है। काव्य के कथानक को रूढ़ियों से जोड़ा जाता है ताकि उन्हें एक रचनात्मक रूप प्रदान, कल्पनात्मक रूप प्रदान किया जा सके, जिसमें सुख सुखी संवाद है, जिस सुख सुखी संवाद हमें पृथ्वीराज रासों में देखने के लिए मिलता है। इसमें आकाशवाणियों का प्रयोग किया गया है, षट ऋतु वर्णन देखने के लिए मिलता है, जिसकी एक बहुत बड़ी भूमिका है। हमें स्वप्न दर्शन, चित्र दर्शन, गुण श्रावण, नख शिखर वर्णन, नख यानी कि नखून से लेकर शिख शिखर तक का वर्णन, सौंदर्य स्त्री के रूप में या उस तरह से देखने के लिए मिलता है। इसमें भृगु, भृंगी संवाद भी देखने के लिए मिलता है, जो कि कीर्तिलता में मिलता है, जो कि विद्या, विद्यापति की महत्वपूर्ण पुस्तक है। जब हम रासो काव्य के विकास की बात करते हैं तो हमें पता चलता है कि रासो काव्य राजस्थान के युद्ध कलह के रूप में व्यवहार में हुआ था, जिसमें रासो काव्य के विशिष्ट रूप माना गया है। रास, रासक, रासो, जो कि व्युत्पत्ति स्वीकार होता है। धर्म की दृष्टि प्रधानता और वीर गाथाएँ भी इसमें देखने के लिए मिलती है। जब हम जैन रासक काव्य की बात करते हैं तो उसमें शौर्य पराक्रम के साथ साथ अंत में वैराग्य और शांति, शांत रस देखने के लिए मिलता है, जिसमें कथा वस्तु में प्रेम, वियोग और पुनर्मिलन का भी अधिकार होता है, जैसा कि हमें बीसल देव रासों में देखने के लिए मिलता है। प्रेम है, वियोग है और अंत में जब राजमती और सांभर नरेश का मिलन होता है, जब वह उन्हें मालवा के भोज परमार से अपने राज्य में ले जाती है। इस तरह से ही वीर गाथा में श्रृंगार, परक रासों और धार्मिक उद्देश्य रासों की भी अतिशयोक्तिपूर्ण वर्णन हमें देखने के लिए मिलते हैं। रासो काव्य प्रबंध एवं मुक्तक दोनों रूप से लिखा जाता है। इसकी भाषा में हमें अरबी फारसी की भी झलक देखने के लिए मिलती है। इसका एक जिसमें हमें संस्कृत, अरबी, फारसी, प्राकृत, पंजाबी, ब्रज और अपभ्रंश का प्रभाव कहीं ना कहीं देखने के लिए मिलता है। रासो काव्य, जब हम पृथ्वीराज रासो की बात करते हैं तो यहाँ पहला प्रश्न यह उठता है कि क्या यह महाकाव्य है, क्योंकि है तो किस प्रकार है और नहीं है तो क्यों नहीं है, और महाकाव्य होने के लिए क्या-क्या कसौटियां हैं। महाकाव्य होने की कसौटी यह है कि उसमें सर्ग और छंद का वैविध्य हो, धीरोदात्त नायक हो, रस में वीर रस, श्रृंगार रस और शांत रस हो। जब हम पुरुषार्थ की बात करते हैं तो चार पुरुषार्थ होते हैं, जिसमें समाज वर्णन अर्थात समाज का वर्णन मिले, मंगलाचरण, मंगलाचरण जो कि आरंभ में किया जाने वाला होता है, मंगलाचरण हो, शयन प्रशंसा हो और दुर्जन निंदा हो। इसके साथ साथ हम देखते हैं कि महाकाव्य में अब तक सम्मिलित होने वाले अगर हम चरित्र की बात करें तो रामचरितमानस है। वर्णन दो प्रकार के मिलते हैं। अगर हम भाव की बात करें तो कामायनी अकेला एक ऐसा महाकाव्य है जिसमें भाव के रूप में उसे महाकाव्य की स्थिति प्रदान की गई। पर हम घटना प्रधान घटना प्रधान महाकाव्य की बात करें तो उसमें पृथ्वीराज रासो को सम्मिलित किया गया है। डॉक्टर रामविलास शर्मा के अनुसार चंद्रवरदाई को छंदों का राजा माना जाता है, क्योंकि उन्होंने अड़सठ छंदों में पृथ्वीराज रासो को लिखा है। जब हम अन्य बात करते हैं तो जब देखते हैं कि किस प्रकार रामचंद्र शुक्ल जी ने पृथ्वीराज रासो को महाकाव्य माना है। यहाँ पर अलग अलग विद्वानों के अलग अलग मत है। जिस प्रकार डॉक्टर श्याम सुंदर दास, मोहनलाल, विष्णुलाल पांडे, मिश्र बंधु और कर्नल टॉड जैसे विद्वानों ने पृथ्वीराज रासो को संस्करण जो कि नगरनी प्रचारणी सभा में हुआ था उसे प्रमाणित माना है। जब हम दूसरे वर्ग की बात करते हैं जिसमें कविराज, श्याम सुंदर दलन, गौरीशंकर, हरिश्चंद्र ओझ, डॉक्टर बूलर या मुंशी देवराय आदि जैसे विद्वान थे, उन्होंने इसे अप्रमाणिक माना है। जब हम तीसरे वर्ग की बात करते हैं जिसमें डॉक्टर सुनीता कुमार चटर्जी, हजारी प्रसाद द्विवेदी जी आते हैं, तो उनका कहना है कि पृथ्वीराज चौहान के दरबार दरबारी कवि ने पृथ्वीराज रासो लिखा, किंतु उसका मूल रूप आज उपलब्ध नहीं है। उनके अनुसार यह अलग अलग समय पर अलग अलग व्यक्ति द्वारा पूर्व की गई गाथा है। जब हम चौथा मत देखते हैं तो उसमें नरोत्तम दास स्वामी जी आते हैं, जिनके अनुसार दरबार में रहकर मुक्त रूप से रासों की रचना करने के कारण उसे रासो मूलतः प्रबंध काव्य नहीं है, इसे नहीं माना जा सकता। पर जब हम देखते हैं कि कर्नल टॉड द्वारा भी अंग्रेजी में पृथ्वीराज रासो का परिवर्तन किया गया है। डॉक्टर बूलर ने पृथ्वीराज रासो को अप्रमाणित घोषित किया है। अगर हम इसकी प्रमाणिकता और अप्रमाणिकता के विषय में चर्चा करें तो अप्रमाणिक मानने के कारण है इसकी घटनाएँ। कुछ विद्वानों का मानना है कि पृथ्वीराज रासो में उल्लेखित घटनाएँ सत्य से या इतिहास से मेल नहीं खाती, अतः वह सत्य नहीं है। इसमें अशुद्धियाँ हैं, नाम परिवर्तित कर दिए गए हैं, कई कई जगह पर जो पूरा वर्णन है वह नहीं दिया गया है या फिर वह इतिहास में सम्मिलित नहीं है, तथा घटनाओं के बीच में नब्बे से सौ साल का अंतर देखने के लिए मिलता है। यही वो तर्क है, तथ्य हैं जिनके आधार पर पृथ्वीराज रासो को महाकाव्य नहीं माना जाता। पर जब हम उसकी प्रमाणिकता की बात करते हैं तो डॉक्टर दशरथ शर्मा का मत है कि इसमें इतनी अशुद्धियाँ नहीं है कि इसे इतिहास में सत्य ना माना जाए। घटनाओं में अवश्य नब्बे से सौ वर्षों का अंतर है, पर हो सकता है कि अलग अलग संवत का या अलग अलग कैलेंडरों का प्रयोग होने के कारण इसमें इतना फर्क देखने के लिए मिलता है। जैसा कि मोहनलाल विष्णु पांडे ने कहा है कि आनंद संवत की कल्पना की जाए तो उसके अनुसार यह तिथि पूर्ण रूप से सही या शुद्ध बैठती है। इसी प्रकार डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने का कहना है कि इसमें स्वरों के साथ जो ध्वनि या अनुस्वार अनुस्वारांत प्रवृत्ति हमें देखने के लिए मिलती है वह बारहवीं शताब्दी के ग्रंथों की सिद्ध होती है। तो इसके कारण हम कह सकते हैं यह एक महाकाव्य है या उसी समय में लिखा गया होगा। रासो इतिहास ग्रंथ ना होकर काव्य ग्रंथ है, क्योंकि इस ग्रंथ की रचना इतिहास में हुई घटनाओं को अपने अंदर लिखने की नहीं थी, उन्हें सत्य की खोज करने के लिए उन्हें सुख सुखी संवाद के रूप में सर्गों की शैलियों में लिखा गया है, जो कि प्रत्यक्ष रूप से सिद्ध माने जा सकते हैं, पर हो सकता है कि कहीं कहीं यह इतिहास विरोधी तथ्य हो। जो लोग पृथ्वीराज रासो में अरबी फारसी के शब्दों को देखकर उस ग्रंथ को सत्य मानने से मना करते हैं, उनके यह उनका एक कारण यह भी हो सकता है कि चंद्रवरदाई जो इसके लेखक है वह लाहौर के रहने वाले थे, तो संभवतः हो सकता है कि मुस्लिम प्रभाव आने के कारण उनकी भाषा में हमें अरबी फारसी का मिश्रण देखने के लिए मिला हो। ये कारण या ये अलग-अलग मत हो सकते हैं कि हम कह सकते हैं कि पृथ्वीराज रासो एक महाकाव्य है। पृथ्वीराज रासो त्रासदी त्रासदी है या नहीं, जब हम इसकी बात करते हैं तो हमें पता चलता है कि इसमें समानता दिखाया गया है कि संवेदना के स्तर पर सामान्य व्यक्ति सोच सकता है कि यह एक त्रासदी है, क्योंकि इसके अनुसार गौरी पृथ्वीराज चौहान को बंदी बना लेता है तथा उन्हें नेत्रहीन कर कर छोड़ देता है। अंत में उनकी और चंद्रवरदाई दोनों की मृत्यु हो जाती है। तो संवेदना की दृष्टि से देखा जाए तो हो सकता है कि आम मानस सोच ले कि है एक त्रा, त्रासदी है, पर जब हम देखते हैं कि दुख, विरेचन और हेमरसिया जो गौरी को छोड़ करने के कारण हुआ था, तो यह भी एक हो सकता है, क्योंकि हमरसिया उत्तम पुरुष द्वारा की गई वह गलती जिसके कारण उसे अपने जीवन में पछताना पड़े, पर गौरी को छोड़ने का पछतावा हमें पृथ्वीराज चौहान में नहीं दिखाई देता। पृथ्वीराज रासो से हमें पता चलता है कि अंत में पृथ्वीराज चौहान ने गौरी की हत्या कर दी थी। तो भद्र पुरुष द्वारा की गई गलती को हम नहीं कह सकते कि वह पृथ्वीराज रासो के में दिखाई देती है या नहीं। तो दुख और विरेचन की भावना हमें यहाँ उत्पन्न नहीं होती। तो यह कारण हो सकता है कि शायद पृथ्वीराज रासो त्रासदी ना हो। वहीं जब हम नीला देवी की बात करते हैं तो वह कहते हैं कि पृथ्वीराज चौहान ने गोरखपूर्ण अंत पाया है और उन्हें उसका कोई अफसोस नहीं था। तो इससे हमें पता चलती है कि त्रासदी नहीं है, क्योंकि उनके एक दोहा है जिसमें उन्होंने लिखा है, या की रहे सूर को तंगी गगन गिगन रमन मगन कई भई शोन घर, हदि हरीश वीर जागे हुलाहु कुरेड़ रगी नवरत्न भर, कि जब इतने सूरवीरों को युद्ध कर, इतने सूरवीर को कोई युद्ध करते हुए देखता है तो गगन और सूर्य भी मगन हो जाते हैं। जितने भी वीर हैं सब हस हा, हास्य से भर खुशी से पूर्ण होकर हर्ष और उल्लास में झूमने लगते हैं, क्योंकि इतना रक्त बहाकर जो वीरता उस वीर ने दिखाई है वह सामान्य नहीं है। तो इससे हमें पता चलता है कि पृथ्वीराज रासो एक त्रासदी नहीं है, क्योंकि उनमें वहाँ अफसोस का और दुख और विरेचन का भाव नहीं है, जो कि त्रासदी का एक होने का एक मुख्य कारण है। Thank you for watching. Like, share and subscribe to UnSarkari.